यूपी में पंचायत चुनाओं से पहले रंजिशों में खूनी खेल का सिलसिला जारी है मौजिले में चिरैया कोट थाना शेत्र के असलपूर गाउं में मंगलवार देर रात तीन बदमाशों ने पूरु प्रधान के भतीजे की गोली मारकर हत्या कर दी यूवक की हत्या से गुसाय लोगों ने दूसरी जाती की बस्ती पर हमला कर दिया इसमें एक बुजुर्ग कैलाश सिंग घायल हो गए जिनने इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराये गया है घटना की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुची तो ग्रामीडों ने वाहन में आग लगा दी बताय जा रहा है कि अर्विंद अपने साथियों के साथ टहलने गया था इसी दौरान धैसही नदी पुल पर कुछ लोगों ने उसे घेर लिया और गोली मार दी सूचना पर ग्रामीड मौके पर पहुचे और शव को सड़क पर रख कर जाम लगा दिया इसी बीच युवक के परिवार के साथ उग्र भीड ने पश्चिम पुरा पहुच कर जो भी मिला उस पर हमला कर दिया और तोड़ फोड की वहीं जानकारी मिलने पर पहुची पुलिस को उग्र ग्रामीडों ने घेर लिया और प्यारवी वाहन में आग लगा दी मौके पर मौजूद पुलिस फोर्स ने उच्चा धिकारियों को घटना के बारे में बताया इसके बाद भारी संक्या में फोर्स गाउं पहुची लेकिन ग्रामीडों का गुस्सा देखकर कोई आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं जुटा सका देर रात को अपराधियों पर कडिकारवाई के आश्वासन के बाद ग्रामीड माने जो दो लड़के थे वो डरके भाग गए उनके द्वारा यह बताया गया कि एक राहूल है उसके द्वारा यह गूली चलाए गई है जो जिन लड़कों के साथ में दोड़ने गया था उनको बुलाया गया है उनसे बात कर रहे है कुस्टा को और बाकी जो आगे कारवाई य सब्सक्राइब कर दोड़कों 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 कर द हर खबर पर होगी आपकी पकड सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल विद्रोही आनंद को और बेल आइकोन दमाना न भूलिए